हेलो, ये है छोटा सा अपना बाउल, fish bowl, और इसी के लिए मैंने air pump ऑर्डर किया था। ये मैं अमेज़ोन से मंगाया हूँ और इसके डब्बे पे आप देख सकते हो 180 प्राइस लिखा है, मगर ये अमेज़ोन से मुझे महंगा पड़ गया। ये 240 का पड़ गया है मुझे, कुछ साठ रुपये ज़्यादा देना पड़ गया है। और आप देख सकते हो बॉक्स के अंदर कुछ ये पाइप है, एयर पाइप, और बॉक्स के अंदर देखते हैं और क्या है। ये है अपना speed कंट्रोलर और जो ये स्टोन है, एयर स्टोन इसको बोलते हैं। और चलिए इसको फटाफट अपन सेटअप करेंगे। और मैं बता दूं आपको, ये रोड साइड fish bowl है और इस बाउल के अंदर goldfish है। प्लीज़ आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो लाइक कर लीजिए, क्योंकि आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है speed controller. Speed controller air pipe के लिए है और सबसे पहले आपको पाइप को दो भागों में डिवाइड करना पड़ेगा। उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे होम गैजेट हंसिया। चलिए मैं पाइप को काट लिया हूँ और पाइप काटने के बाद इसमें पहले speed कंट्रोलर को सेटअप करेंगे और लास्ट एंड में करेंगे अपन ये स्टोन, एयर स्टोन बोलते हैं इसको। speed कंट्रोलर को लगा देते हैं दोनों टाइप और फिर सेटअप करते हैं। जब तक मैं इसको लगा रहा हूँ, मैं आपसे अपना अनुभव शेयर करना चाहता हूँ। क्या होता है कि लोग अक्सर देखते हैं fish bowl रोड साइड और उसे घर ले आते हैं और एक दो हफ्ते पे शिकायत करते हैं कि हमारी fish मर गई। तो सबसे बड़ा रीज़न यही है, आपको एक air pump लेना पड़ेगा और पानी का टेम्परेचर आपको मेंटेन करना पड़ेगा। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप पानी चेंज करिए ठंडी के वक्त। बाकी air pump सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि air pump नहीं रहेगा तो आपकी fish को ऑक्सीजन की मात्रा कम लगेगी। और लोग ये गलती करते हैं कि अपने fish bowl को ऊपर से ढाँक देते हैं। ढाँकने के बाद क्या होता है, पानी वेपरेट होता है। वेपरेट होने के चलते आप ढाँक दोगे तो वेपरेट नहीं हो पाएगी और मछलियाँ मर सकती हैं। और ये छोटा सा पंप है, आप देख सकते हो, ये इतना छोटा है कि ये मेरे हाथ में भी आ जा रहा है, देख सकते हो आप। इसको सेटअप करना इतना ज़्यादा मुश्किल कोई बड़ा काम था नहीं, बस आपको दोनों एंड पे एयर नोज़ल लगा देना है और लास्ट एंड पे आपको एयर स्टोन लगा देना है और इसके बाद पंप में आपको पाइप को फिट कर देना है। और ये स्मॉल minipump है, आप इसको छोटे एक्वेरियम पे आप इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसे चालू करके देखेंगे, देखते हैं कैसा है ये काम करता है। चलिए मैं चालू कर देता हूँ इसको। और ये speed कंट्रोलर का कुछ काम है, आपको इस speed कंट्रोलर को पूरा ब्लॉक नहीं करना है, एयर फ्लो इसमें आना चाहिए। क्या होता है अक्सर कि लोग इसको पूरा बंद कर देते हैं और उसके बाद हल्का खोलते हैं। आप इसे मीडियम खोल के रखिए, इससे क्या होता है ऑक्सीजन एयर पर्याप्त मात्रा पे आपके एक्वेरियम पे जाता है। आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। और आपको भी अगर शौक़ है एक्वेरियम रखने का, fish tank रखने का आप अपने घर पे, तो आप कमेंट में बता सकते हो।
आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ प्लीज़ घंटी बजाइए, घंटी मेन ज़रूरी है आने वाले वीडियो के लिए। ठीक है, बाय बाय, मिलेंगे अगले वीडियो पे।